हलो स्टुडेंट, SBN कोलेज उप एजुकेशन के उनलाइन क्लास में आप कारदिक शुआगत हैं, मैं हूँ आएम के याद हूँ, आपके सामने बीएस्टीस सेकेंडियर की विद्याले संसकर्ती और प्रबंध शिक्षक उस्तक में हम पढ़ा रहे हैं, केंदर सरकार की शिक् अले वाले चेक्टर में देखा था, वीडियो में भी देखा था, कि 1883 में लाड रिपन के दुआरा सबसे पहले शिक्षा विभाग या एजुकेशन के बारे में अपने मतगरना दी थी, उनके बाद 1910 में एक शिक्षा विभाग की स्थापना की गी थी, सवतनतर्ता के पस जाएंगे ब्योरो इस्तापित किये जाएंगे और वो ब्योरो ही जैसे शिक्षा विभाग, कलास विभाग, संस्कर्थी विभाग, नारी एवंसीशु कल्यान विभाग, युवा खेलकुद विभाग, इस परकार के डिवाइडेशन किया था, ठीक है, अब हम पढ़ेंगे आपका जो सब्जेक्ट है, वो सब्जेक्ट है विद्याले, संस्कर्थी, परवंद और शिक्षक इसमें हम पढ़ रहे हैं, पहले पढ़ा था केंदर सरकार, यानि केंदर सरकार का आर्टी के आधार पर किस परकार के कारिक ये अब पढ़ेंगे राज्य सरकार ने का शिक्षा विभाग के पर्ति क्या अपना उत्तर दायत हुए तो उसमें राज्य सरकार के पर्ति जो शिक्षा समंदी कारिये हैं दायत्ते हैं जो उनके हैं उनमें सबसे पहले आता है वितिय कारिये सबसे पहले कोन सा आता है राज्य सरकार का वितिय कारी है नि वितिय सेवा क्या क्या देती है राज्य सरकार अपनी वितिय सेवा में क्या योगदान करती है तो वितिय सेवा में राज्य सरकार का सबसे महत्मून कारी है प्रात्मिक एव माद्यमी शिक्षा के लिए वितिय व् वस्ता करना ठीक है जिसमें कुछ के अंदर भी अनुदान देता है और कुछ राज्य सरकार भी क्या देती है अनुदान देती है यानि प्रात्मिक इस्तर प्रात्मिक और माद्यमिक प्रात्मिक और माद्यमिक इस्तर की जो इसकुले होती है उसके लिए राज्य सरकार वित्य यानि वित्य अनुदान परदान करती है जबकि केंदर सरकार भी देती है केंदर सरकार के साथ साथ राज्य सरकार भी उसका क्या करती है सयोग देती है वित्य कारिये में अपना सयोग देती है राज्य सरकार दूसरी बात आती है वो आती है अधिनियम आर्टिकल अधिनियम य राज्ये सरकार के दुवारा ही किया दाता है दूसरा महत्पून कार्य क्या है कोई भी कानून बनाते हैं सिक्षय के पड़ती तो राज्ये में कानून बनाने के सिक्षय संबंदी जो भी कानून बनाया जाता है राज्ये में वो कोन बना सकती है अधिनियम कोन पारित करती है राज्य सरकार बनती है अपनी राज्य में लागू करने के लिए अधिनियम यहने शिक्ष्य एजुकेशन में जो कानोनी कारवाई है वो लागू करने की परविष्टी दूसरा महत्मन कारे क्या है अधिनियम पारित करता है अपनी राज्य में यह किसका है राज्य सरकार का का तीश्रा है परिनीरिक्षन एवण निरिक्षन ये इसका क्या हो गया कारिय हो गया परिनीरिक्षन एवण निरिक्षन यानि राज्य सरकार तर्तिय महरकुन काने विद्धालों में सभी प्रकार की किरियाओं का निरिक्षन करती है। निरिक्षन और निरिक्षन का कारे भी राज्य सरकार की देख रहे के द्वार ही होता है। आपको पता होगा रीट लगती है हमारे यहां रीट होती है पस्ट लेवल सेकिन लेवल के लिए होती है। राज्य सरकार इसके साथ प्रब्लिक सर्विस कमिशन दुवारा की जाती है। प्रब्लिक सर्विस के दुवारा इनकी नियुक्ती की जाती है। इनकी नियुक्ती योगी शिक्षकों की नियुक्ती होती है। उनकी सेवाएं उन सब का निर्धारन कोन करती है। राज्य सरकार करती है। नमबर पांच है पाठे कर्मों का निर्धारन। पाठे कर्मों का निर्धारन। पाठे कर्मों का निर्धारन कोन करती है। राज्य सरकार करती है। राजस्तान जैसे हमारा राज्य राजस्तान है राजस्तान राज्य की जो भी पार्टे पुष्ट करें उनको केंदर सरकार ने करके राज्य सरकार करते है कि किस भासा में मात्रे बासा कैसे उन माध्यम कैसा होना चीए किस परकार का सिलेबर्स होना चीए कि उनकों से विशे को कितना समय दिया दाए, किस प्रकार इनका रहचा तयार किया दाए, तो ये सब किसकी जीमेदारी होती है, राज्य सरकार की होती है, तो आपको इसपस्ट करवा दे केंदर सरकार के बारे में हमने अध्यन कर लिया था, अब राज्य सरकार के बारे में अध्यन कर रहे हैं, त स्कूल के लिए जैसे स्कूल उनके अध्यापक होते हैं, फनीचर की विवस्ताइं होते हैं, भोतिक संसादनों की विवस्ताइं होते हैं, लेब होते हैं, ठीक है, इन सब के लिए वित्ति शेवाई देनी का कारे कुन करती है, राज्य सरकार करती है, दूसरा अधिनियम यानि किसी भी शिक्षय विभाग में, किसी राजय में कानून मनानी का आधिकार, वार को यह जो भी कानून मनाई जाते हैं, वह कानून राजय सरकार के दुवारा ही निर्मित किया जाते हैं. नमर तीन है परिय निरिक्षण वा निरिक्षण यानि जो भी विधरे या शिक्षय विभाग का कोई भी कारिय होता है वो कारिय परसासनी कारियों यह सचीव के माददे में से किया जाता है लेकिन शिक्षय विभाग में वो कारिय किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है सर कि योगे शिक्षक प्राप्ते हो सके उनका वेतन उनकी सेवाएं उन सब का निन्ने भी कुन करती है राज्य सरकार करती है कि साथ वेतन आयोग लागू किया जाए जी ठीक है उसके बाद का वेतन लागू किया जाए टी ए कितना हो ठीक है तो इस परकार की उनकी जो भी सेवा होती हैं न सेवाऊं का पूरं ध्यान राज्य सरकार के अधीन होता है तीसरा आता है पाठह कर्मों का निर्धारन, पाठे कर्म किस परकार का हो… पाठे कर्म में क्या क्म जोड़ा जाए राज्य सरकार पर शिक्षा का परसासनिक धाचा क्या है राज्य सरकार पर शिक्षा का परसासनिक धाचा कैसा है किस परकार की शिक्षा पदती है हमारे किस परकार का धाचा होना चाहिए राज्य सरकार में परसासनिक स्वेदानी का देख्ष होता है जो राज्य का राज्य पाल होता है यानि इस स्वेदानी का देख्ष होता मंत्री परिशत के मंत्रियों में एक शिक्षा मंत्री भी होता है कहनी का मतलब है राज्ये का जो अध्यक्स होता है वो राज्येपाल होता है ठीक है उसके अलावा जो संपूर्ण वेदानिक सक्टी होती है वो मुख्य मंत्री के आवास होती है इसी मुख्य मंत्री के साथ एक मंत्री परिशत होता है जो मंत्री परिशत का मुख्या होता है वो मुख्य मंत्री होता है उस मंत्री परिशत में एक विभाग होता है जिसका नाम है शिक्षा मंत्री कोन होता है शिक्षा मंत्री परशासनिक अधिकारों में कोन आता है शिक्षा मंत्री एक सवेदानिक राज् ठीक है उस शिक्षा मंत्री के अधिकार चेतर में होता है तता उसकी साहता के लिए दो उप्त शिक्षा राज्य मंत्री होते हैं एक उसके परतेक राज्य में एक शिक्षा निर्देशाले होता है जो सारवजिक शिक्षा निर्देशाले होता है जो की शिक्षा विवा का स्रो education department होता है जिसका एक परसासनिक अधिकारी होता है और वो परसासनिक अधिकारी किसके अधिनकारिय करता है शिक्षा मंतरी के कारिय करता है शिक्षा मंतरी के दो उपर शिक्षा मंतरी होते हैं जो उनकी सायता करते हैं और एक परसासनिक आयेस रेंग का क्या होता है एक परसासनिक अधिकारी होता है और वो परसासनिक अधिकारी किसके अधिनकारी करता है शिक्षा मंत्री के अधिनकारी करता है ठीक है और इस प्रकार वो कड़ी से कड़ी सचवाले से विदान सभा के चेतरों तक जुड़ा रह जे शिक्षा निर्देशा लेका है उसमें होता है अधिकारी वो होता है शिक्षा मंत्री उसके बाद जो शिक्षा सचिवाले होता है उसका होता है शिक्षा सची उसके बाद शिक्षा निर्देशा लाए होता है उसका होता है शिक्षा निर्देशक उसके अलावा छेत्री य पर न होता है जिला विद्याले निरिक्षन या जिला शिक्षा अधिकारी वलोग इ jorn पर होता है वे बलावक शिक्षा अधिकारी और इस्थानी का मतलब है राज्य इस्तर पर जो एक मुख्य अध्यक्स होता है वो होता है शिक्षा मंत्री कोण होता है शिक्षा मंत्री के बाद प्रसासनिक जो अधिकारी होता है वो होता है सचीव सचीव के बाद जो छेत्री इस्तरपर होता है जिसको हम कहते हैं छेत्री प्रसासनिक अदिकारी क्या होता है उपन शिक्षा निर्देशक सर्किल शिक्षा अधिकारी उपन शिक्षा निर्देशक सर्किल अधिकारी जो होता है राजी इस्तरपरी होता है छित्री इस्तरपर होता है उसके बाद आता है वो आता है जिला इस्तरपर जिला इस्तरपर आता है जिला शिक्षा अ ब्लोक शिक्ष्य अधिकारी और फिर इस्तानी इस्तर पर जो आता है वो आता है इस्तानी इस्तर पर इस्तानी जो प्रधाना अध्यापक होता है प्रधाना अध्यापक के साथ जो कमेटी होती है जो कमेटी होती है अभिवावक होते हैं वो सारे समायजिते होते हैं तो इस इ जो चेत्री अधिकारी होता है जो चेत्र का राज्ये का वो कोण होता है अध्यक्स कोण होता है शिक्षा मंत्री होता है शिक्षा मंत्री के नीचे परसासनिक अधिकारियों में सचीव आता है सचीव के नीचे जो चेत्र को में जो सर्किल बांट रखे हैं जैसे निर्देशे की जो मीटिंग के सधस्य होते हैं वो होते हैं ठीक है इस प्रकार की व्यवस्ता पाई जाती है ठीक है ये व्यवस्ता पाई जाती है उसके बाद होता है मंत्राले इस्तर पर अम मंत्राले इस्तर पर क्या होता है तो मंत्राले इस्तर पर जो होता है वो होता है शिक्षा मंत्र मंत्राले इस तरपर कोण होता है शिक्षा मंत्री होता है और शिक्षा मंत्री के अंदर की बाती राज्ये में भी एक शिक्षा मंत्राले होता है जिसका प्रमुक अधिकारी शिक्षा मंत्री होता है जिसका प्रमुक अधिकारी शिक्षा मंत्री होता है जिसका प्रमुक अधि शिक्षा मंत्री होता है इसकी साहता के लिए किसी भी राज्य में एक तता किसी में दो उप शिक्षा मंत्री भी रखे जा सकते हैं एक शिक्षा मंत्री की साथ प्रात्मी की इस्तर का उच माध्य में की इस्तर का ठीक है कोलेज इस्तर का क्या हो सकते हैं शिक्षा मंत्री भी नियुक्त के जा सकते हैं ठीक है इसके अलावा जैसे हमारे हैं हो सकते हैं जैसे उत्तर परदेश है मेसूर है पंजाब है राजस्तान है पस्षी मंगाल जम्मू कुस्मीर महाराज शिक्षा मंत्री जनता का चुनाव हुआ परतिनीडी होता है यानि शिक अलावा राज्य की विधान मंडल के पर्ति उतरदाई होता है क्योंकि वह शिक्षा की निती का निदारन करता तता उसको किर्यानवीत करता है राज्य में कुछ ऐसे विवाग एव मंत्राले भी होते हैं जो शिक्षा मंत्री के अधिन नहीं होते किन्तों आपने विशेज सेत की इस्तापना की गए यह वानिज्य है कर्शी है यह अग्रिकल्चर डिपार्टमेंट है वानिज्य डिपार्टमेंट है कर डिपार्टमेंट है यह शिक्ष्या मंत्राले से भीन है लेकिन इनके साथ दोनों के साथ क्या है समनवे है जो कोटैरिक कमिशन जो आयोग है उसके और या और प्रेस्तित केया गए कि इनके साथ इनका क्या है गई अई डिaj संबंद है जो एजुकेसं से संबंदीत है ठीक तो इसके लिए शिक्षय विभाग में किया किए лом आई सेक्षिक प्रिसत की स्तापना कि और शिक्षय मंत्री अपनी कारें शिक्षय नियमानाातमकारियी का मतलब है नियमों का निर्मान कार्य का मतलब अ सकता प्रात्मिक विद्याले आ के लिए है ये राश्ट इस्तर तक उस्तकों की व्यवस्ता करना, इसके अलावाया निर्देशी कारिये, निर्देशी कारिये का मतलब है द्रिक शुत्री योजनाई निर्धारिते करना, शिक्षा समंधी भिन-भिन कारियों में समनवे इस्तापित किना, शिक्षा समंधी सोध कारिये कर तो ये तीन S.N. मुखर जी ने तीन कारियों में इनको बताया है, नियमाना आत्मक, परिचाला आत्मक और निर्देशिक कारिये, नियमाना आत्मक कारिये, परिचाला आत्मक कारिये, तीसरा है, निर्देशिक कारिये, तीन भागों में S.N. मुखर जी ने निर्दारित किया ह उप्यूक्त कारियों को पुरा करने के लिए राज्य शिक्ष्य विवार के दो अंग हैं शिक्ष्या सच्वाले तता शिक्ष्या निर्देशाले दो हैं शिक्ष्या सच्वाले तता शिक्ष्या निर्देशाले दो इस्तापित किये गए हैं जिनको आगे हम संक्षेप में परशासनिक दाचा कैसा है, परशासनिक दाचे की व्यवस्ता कैसी है, परशासनिक दाचे का मतलब उसमें क्या-क्या होते हैं, तो शिक्षा मंत्री होते हैं, ठीक, एक अध्यक्स होता है, शिक्षा मंत्री के साथ इस परकार की सेवाएं होती है, शिक्षा मंत्री और शिक्ष तो इस प्रकार का एक सर्किल वना रखाय है जिसके माधदिम से एणिजुकेसर विभाग यानिजुक्स विभाग यानिजुक्सामां दीकारि प्रफृ Oo को ओदकर होता हैs учand जैसे एक सेंटर गवरेमेंट में ब्योरो बना रखा है वैसे ही राज्य सरकार में भी ब्योरो बना रखा है ठिक ये थी उनकी कारिये नीतिया ठिक इसके बाद हम अगले जो आपका वीडियो होगा उसमें हम पढ़ेंगे शिक्षा सच्वाले, शिक्षा विभाग और सच्व या सच्वाले और निर्देश वाले जो दो हैं वो निर्देश वाले किस परकार के कारिये करते ही नी सच्वाले क्या कारिये करता है तो ये रीट के लिए भव तूप्योगी है ठीक है धन्यवाद